Good morning everyone. Welcome to Radisson Roots online classes from Radisson the School Jewar. This side Abha Jain class teacher of L.K.G and this is your maths work video for date 3 November 2020. Question is I can observe the data and organize it. The first one has been done for me. Okay students तो यहाँ पर कुछ अल्फ़ाबेट्स लिखे हुए हैं ये रेक्टेंगल में। ओके, और उन्हें समझाने के लिए नीचे भी एक रेक्टेंगल बना हुआ है और वहाँ ए बी सी भी लिखा हुआ है ए बी सी डी तो ए जहाँ पर ए लिखा हुआ है वहाँ पे हमें ए यहाँ पे ऊपर वाले जो रेक्टेंगल है जितने ए हैं हमें नीचे वाले में लिखने हैं। जैसे कि पहला कंप्लीट भी किया हुआ है, दूसरा बी लिखा हुआ है तो बी हमें ऊपर सर्च करने हैं, जितने बी ऊपर हैं उतने ही हमें नीचे वाले रेक्टेंगल में बनाने हैं। Then सी तो सी हमें ऊपर से सर्च करना है, उतने सी हमें यहाँ पर बनाने हैं। उसी तरह से डी को सर्च करेंगे और जितने डी ऊपर हैं उतने हम नीचे बनाएँगे। ओके स्टूडेंट्स तो ये हो गया आपका डाटा हैंडिंग। और जो फ़र्स्ट ए बी सी है उनको हमें काउंट नहीं करना है। Okay students,
Next work is addition. Okay students, first of all write here date and C W. यहाँ पर फाइव लिखा हुआ है। ओके, तो फाइव के ऊपर हमें फाइव लाइन ड्रॉ करनी है, then plus का साइन, then थ्री, तो थ्री के ऊपर थ्री लाइन ड्रॉ करेंगे। अब हमें इन्हें एकदम से रिदम में काउंट करना है, रुकना नहीं है, अलग-अलग नहीं लिखना है, इनको एक साथ काउंट करना है। One two three four five six seven eight, so answer is eight. We will write eight. Then four, four के ऊपर फोर हमें लाइंस ड्रॉ करनी है, then to के ऊपर two, then answer is six. Then three, three के ऊपर थ्री लाइन ड्रॉ करेंगे, टू के ऊपर टू लाइन ड्रॉ करेंगे, three four five, answer is five. इस तरह से हमें फोर के ऊपर फोर लाइन ड्रॉ करनी है, वन के ऊपर वन, फोर और वन फाइव, then three और वन फोर, then to और टू फोर। इस तरह से आपको पूरा वर्क ये कंप्लीट करना है। Okay students, thank you, bye bye.